तो इस वीडियो में अभी हम लोग डेसिवल स्केल के उपर कैलकुलेशन पढ़ेंगे कि अगर जैसे आपको लाउडनेस को मेजर करना है डेसिवल्स के अंदर तो अगर यह वीडियो समझ में आया अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्र की लाइक करें देखो तो अभी यहां पे डेसिवल स्केल क्या मतलब इस चीज़ का मतलब क्या है कि कुछ भी जो मेजरमेंट रहता है मेजरमेंट करने वे हमने पता है कि सर किसी तेज आवाज आएगी तेज आवाज का मतलब कितनी ज्याद्हेंद एनरजीन रहेंगी और ए देखो तो यहाँ पर अगर आपको loudness को measure करना है तो इसको हम लोग decibel scale के अंदर measure करते हैं तो इसके लिए formula क्या रहता है जो हम लोग use करते हैं हम लोग use करते हैं कि intensity level या sound level in decibel is 10 log of i by i not fine 10 log of i by i not log to the base 10 है यहाँ पर fine और i है intensity जो आपको सुनाई दई और i not है जो एक constant है जिसको लिखा हुआ है threshold intensity जिसकी value है 10 रिस पार माइनस 12 वोट पर मीटर square fine तो हम लोगों को हर हाल में formula याद रखना पड़ेगा 10 log of i by i not और यहाँ पर याद रहे कि i intensity है जो आप लोग put करेंगे और i not है constant जो रहता है 10 पार माइनस 12 का fine तो इसके उपर एक symbols हम लोग example करके देख लेते हैं ताकि हम अच्छे से समझ में आ जाए जैसे यहाँ पर देखो क्या लिखाव है the sound level at a point is increased by 40 decibel by what factor is the pressure amplitude increased बहुत ही शांदार question देहां से समझना भी मान लोग पर जो पहले महाँ पर sound level था जिसको मैंने लिख दिया SL1 sound level 1 जो पहले था वो मैंने लिख दिया 10 log of i1 by i0 कोई दिक्कत है नहीं sound level 2 जो increase होके आया वो मैंने लिख दिया 10 log of मुझे पता है कि और तो कुछ चेंज नहीं होगा i2 upon i0 हो जाए अभी हमें इनके बीच में पता है क्या relation है कि sound level is increased at a point by 40 decibel इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है SL2 minus SL1 मतलब की intensities के जो sound level है उनके बीच का difference दिया है 40 तो अगर मैं उनको इस चीज़ से equate करता हूं तो मैं लिखूंगा 10 log of i2 by i0 minus 10 log of i1 by i0 fine अगर आप इस चीज़ को solve करते हैं हर एक जग ऐसे 0 को cancel out कर देंगे यह बच गया 4 इस तरफ आ गया log सब्ट्रेक्ट किया गया है दो लोग को तो हम उनको अंदर लाके डिवाइड कर सकते हैं जब आप उनको डिवाइड करेंगे तो उल्टा होके multiply हो जाएंगे इस तरीके से हो जाएगी चीज़े यह cancel होके इतना आ जाएगा तो अगर आप यहां पर देखेंगे यहां का बेस्ट एन था टैन इस तो देपावर फोर आ जाएगा अपने पास आई टू बाई आई वन ठीक अभी आपको पता चलेगा बचो कि यह आगा आई टू बाई आई वन का रेशो और अभी मैंने क्या पढ़ाया था इस अपिछले वीडियो में कि intensity is proportional to pressure amplitude square के proportional रहते हैं तो अगर मैं उसको लिखना चाहूं तो मैं इसको लिख सकता हूं P2 square upon P1 square यह कितना हो गया 10 is power 4 अगर आप दोनों तरफ fruits लेते हैं तो आपको मिलेगा P2 by P1 is equal to 100 तो इस तरीके के बच्चों इसमें बहुती असान-असान questions आते हैं तो इसी formula के उपर simply based रहते हैं तो आप लोगों के formula याद रखना अच्छे से fine, okay, thank you, Hare Krishna